जय हिंद दोस्तों, देखिए आप लोगों को पता है दोस्तों कि रेलवे में एएलपी टेक्नीशियन का बम्पर भर्ती आने वाला है। एएलपी का मतलब होता है असिस्टेंट लोको पायलट, जिसको सीधी सी भाषा में यदि कहेंगे तो ट्रेन का जो ड्राइवर होते हैं उनकी भर्ती दोस्तों आ रही है। और इसके बारे में दोस्तों आप लोगों को हम कई बार दिखा चुके हैं, कहीं पेपर में दिया है, कहीं कोई ट्वीट किया है, कहीं रेलवे की तरफ से अपडेट आया है, तो बहुत बार अपडेट दे चुके हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको हम ये बताएंगे कि अभी जो भर्ती आ रही है इसके लिए कौन-कौन फॉर्म को भर पाएगा, vacancy निकलेगा तो कौन-कौन भर सकेगा, क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए कि आप फॉर्म को भर पाइएगा, एज लिमिट कितना से कितना होना चाहिए, क्योंकि एक दो भर्ती दोस्तों नहीं आएगा, भर्ती आएगा लगभग साठ हजार से प्लस आपका सीट रहेगा दोस्तों। तो इसको हल्के में बिल्कुल भी मत लीजिएगा। तो कौन-कौन भर सकता है, अभी से आपको क्या-क्या पढ़ने की जरूरत है, इसका सिलेबस क्या है, सैलरी क्या है, जॉब प्रोफाइल क्या है, कब से अप्लाई होने की संभावना है, तो सारा ए टू जेड इस वीडियो में आपको हम जानकारी देंगे। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिएगा, आगे भी हम हेल्प करते रहेंगे। ठीक है, ध्यान दीजिए दोस्तों। सबसे पहले बात करेंगे विभाग यानी डिपार्टमेंट क्या रहने वाला है। तो विभाग आपका रहेगा रेलवे। इंडियन रेलवे में एएलपी मतलब होता असिस्टेंट लोको पायलट। ठीक है, ट्रेन का जो लोको पायलट होता उसकी डायरेक्ट vacancy नहीं होती है, पहले आप असिस्टेंट लोको पायलट बनिएगा, फिर आप पुराने हो जाइएगा तो फिर आपको लोको पायलट बना देगा। ठीक है, और टेक्नीशियन की बम्पर भर्ती आ रही है। टोटल नंबर ऑफ सीट की बात करेंगे तो कितने पोस्ट के लिए भर्ती आएगी, तो देखिए दोस्तों साठ हजार से नीचे vacancy नहीं रहेगा, चौसठ हजार पैंसठ हजार इतना सीट दोस्तों रहने वाला है। अभी जो भी रेलवे में भर्ती आएगा सबसे पहले आप लोगों को यही सब vacancy मिलेगा। तीन vacancy दोस्तों सबसे पहले आएगा, पहला है railway ALP टेक्नीशियन, दूसरा हो गया रेलवे टीटी और तीसरा हो गया railway RPF एसआई और कांस्टेबल। समझ में आ गया। और ग्रुप डी एनटीपीसी ये सब तो आएगा ही, लेकिन सबसे पहले यही तीन vacancy का विद्यार्थियों को इंतजार है और रेलवे के द्वारा सबसे पहले इसी तीन को जारी किया जाएगा। तो साठ हजार से ऊपर दोस्तों सीट रहेगा। ठीक है, उम्र सीमा का बात करेंगे, एज लिमिट कितना से कितना होना चाहिए तब आप भर पाइएगा। तो देखिए दोस्तों अठारह से तीस साल चाहिए जनरल कैटेगरी का। ठीक है, और बाकी आप लोगों को पता है कि हर vacancy में तीन साल ओबीसी वालों को छूट मिल जाता है, तो अठारह से तैंतीस हो जाएगा ओबीसी, और एससी एसटी को कितना मिलता है, पांच साल छूट मिलता है, तो अठारह से पैंतीस हो जाएगा एससी एसटी। ठीक है, इतना एज लिमिट मांगेगा। अब सवाल उठता है कि एज किस दिन से काउंट करेगा, तो ये जो है विज्ञापन में लिखा हुआ रहेगा, फिलहाल आप तैयारी में जुट जाइए। ठीक है, फी का बात करेंगे, इसको भरने में आपको कितना पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों हम समझ रहे हैं, क्योंकि हम भी खुद गरीब परिवार से बिलोंग करते हैं, तो मतलब पैसा कितना लगेगा किसी भी vacancy को भरने के लिए। तो देखिए जनरल ओबीसी वालों को पांच सौ रुपया पेमेंट देना पड़ेगा। समझ में आ गया? जनरल ओबीसी को पांच सौ रुपया पेमेंट लगेगा। यदि आप एससी हैं, एसटी हैं या फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं, फिजिकली हैंडीकैप्ड वालों के लिए भी कई प्रकार का पोस्ट होता है, ठीक है, तो उनके लिए ढाई सौ रुपये पेमेंट लगता है। और ऑल कैटेगरी के महिलाओं के लिए भी ढाई सौ रुपया पेमेंट लगता है, यानी दो सौ पचास रुपया, ठीक है। और एग्जाम में अपीयर होने के बाद दोस्तों रेलवे इसको रिफंड भी कर देता है, बाद में वापस भी कर देता है, तो ये रेलवे की एक बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों फी का फंडा। अब बात करेंगे इसको कौन-कौन भर पाएगा। देखिए योग्यता क्या चाहिए, तो आपका कुछ भी क्वालिफिकेशन है, आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, ऐसा नहीं कि हम क्वालिफिकेशन बताए आधा छोड़ के भाग गए। मेरी पूरी बात को ध्यान से सुनिए। देखिए एएलपी और टेक्नीशियन, इस पे दो तरह का vacancy है, एक है एएलपी और दूसरा है टेक्नीशियन। तो एएलपी पोस्ट की यदि बात करेंगे एएलपी वाला पद के लिए, तो इस पे टेंथ पास चाहिए प्लस में आईटीआई चाहिए। एएलपी पोस्ट के लिए टेंथ प्लस आईटीआई होना चाहिए। यदि आपका टेंथ और आईटीआई नहीं है, ठीक है, नहीं है, तो क्या चाहिए आपका डिग्री या डिप्लोमा चाहिए इंजीनियरिंग में, डिग्री या डिप्लोमा इंजीनियरिंग में होना चाहिए। समझ में आ गया इस पोस्ट के लिए, एएलपी वाला पोस्ट के लिए। और यदि बात करेंगे हम टेक्नीशियन पोस्ट के लिए क्या होना चाहिए, तो आपका टेन प्लस टू होना चाहिए साइंस में, टेन प्लस टू होना चाहिए साइंस में। समझ में आ गया, तब आप इस vacancy को भर सकते हैं। यदि आपका टेंथ के साथ आईटीआई है तो आप दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और यदि आपका आईटीआई नहीं है और आप ट्वेल्थ पास हैं साइंस से, तब आप टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कीजिएगा। समझ में आया यहाँ पर कोई दिक्कत है? और रही बात आर्ट्स वाले विद्यार्थियों क्या भरेंगे, तो वो आरपीएफ आ रहा है आपके लिए, आ रहा है क्या कहते हैं टीटी आ रहा है, रेलवे ग्रुप डी आ रही है, एनटीपीसी आ रही है, आप वहां पर भी फॉर्म भर सकते हैं। तो ऐसी बात नहीं कि हम साइंस से नहीं किए हैं तो हम फॉर्म नहीं भर सकते हैं। आर्ट्स वाले, साइंस वाले, कॉमर्स वाले, सबके लिए भर्ती आएगा दोस्तों, ठीक है। एएलपी टेक्नीशियन में यही क्वालिफिकेशन मांगा जाएगा। समझ में आ गया? चलिए यहां तक तो आप समझ गए। अब यहां पर सीबीटी वन जो होगा इसका सिलेबस क्या रहेगा, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। इसमें 75 क्वेश्चन पूछता है, 75 क्वेश्चन पूछेगा, टाइम देगा आपको एक घंटा, जिसको दूसरी भाषा में कहेंगे 60 मिनट आपको टाइम मिलेगा, और 0.33 यानी 1/3 का नेगेटिव मार्किंग इस पे रहता है, ठीक है। क्वेश्चन किससे किससे पूछेगा, आपका रहेगा जीके और करंट अफेयर्स, इसके बाद रहेगा Reasoning से क्वेश्चन रहता है, और जनरल साइंस से क्वेश्चन रहता है, और मैथमेटिक्स से क्वेश्चन रहता है, ठीक है। Railway English का क्वेश्चन नहीं पूछता है, समझ में आ गया, रेलवे के सिलेबस में इंग्लिश नहीं रहता है। तो मेनली ये चार सेक्शन से दोस्तों क्वेश्चन आता है रेलवे एएलपी टेक्नीशियन में, ठीक है।
देखिए दोस्तों, रेलवे हो या एसएससी हो या और भी कोई परीक्षा हो, उस पर Reasoning तो रहेगा ही रहेगा। तो Reasoning की अच्छी तैयारी के लिए दोस्तों आप लोग एसके पब्लिकेशन का किताब ले लीजिएगा। एसके यानी दोस्तों श्री कृष्ण पब्लिकेशन का आप लोगों को किताब ले लेना है। देखिए दोस्तों, इस बुक की खासियत क्या है कि वर्बल और नॉन वर्बल दोनों Reasoning का कॉम्प्रिहेंसिव कलेक्शन आपको इस पे देखने को मिलेगा।
प्रत्येक पॉइंट का दोस्तों इजी एक्सप्लेनेशन किया गया है, कोई भी इसको आसानी से समझ सकता है। नया जो पैटर्न है दोस्तों, आप एसएससी ले लीजिए, रेलवे लीजिए, बैंकिंग लीजिए, कुछ भी लीजिए, सभी एग्जाम का नए पैटर्न के आधार पर इस पे क्वेश्चन का कलेक्शन मिलेगा। और सबसे बड़ी बात कि शॉर्ट ट्रिक, बिना शॉर्ट ट्रिक का कोई भी Reasoning दोस्तों बनाना मुश्किल है, तो शॉर्ट ट्रिक इस पे बहुत ज्यादा आप लोगों को मिल जाएगा। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, ये किताब जो है इंग्लिश मीडियम में भी उपलब्ध है, आप देख सकते हैं। आप इसको मार्केट से भी ले सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक डाल दिए, वहां से भी आप इसको ले सकते हैं और Reasoning की तैयारी कर सकते हैं।
ये हो गया दोस्तों सीबीटी वन का सिलेबस, यही डिसाइड करता है कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। समझ में आ गया। देखिए इसके बाद सीबीटी टू में क्या आएगा, तो सीबीटी टू का जो है सिलेबस दोस्तों वो दो पार्ट में होता है, एक होता है पार्ट ए और दूसरा होता है पार्ट बी। ठीक है, तो पार्ट ए में लगभग यही सब सिलेबस रहता है, यही रहेगा सेम टू सेम। कुछ इंजीनियरिंग से संबंधित क्वेश्चन इस पे पूछा जाएगा, जैसे जनरल साइंस यहां पर है ना, तो सीबीटी टू में जो पार्ट ए है यहां पर आपका साइंस में इंजीनियरिंग शब्द एक जोड़ देगा, ठीक है, सीबीटी टू में, ठीक है। लेकिन यहां पर क्वेश्चन का लेवल दोस्तों थोड़ा सा टफ हो जाता है इसके मुकाबले, समझ में आ गया। तो इस पे 100 क्वेश्चन पूछेगा, 90 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, ठीक है। और यहां पर कितना था, 75 क्वेश्चन और 60 मिनट का टाइम था, लेकिन सीबीटी टू में 100 क्वेश्चन हो गया, 90 मिनट टाइम देगा और वही वन बाय थर्ड का नेगेटिव मार्किंग होगा। ये हो गया पार्ट ए। और पार्ट बी का बात करेंगे तो इस पे ट्रेड का टेस्ट होता है, जिसपे 75 क्वेश्चन दिया जाएगा, 60 मिनट आपको टाइम मिलेगा। समझ में आ गया। तो ये रहा दोस्तों सिलेबस रेलवे एएलपी और टेक्नीशियन का। अब बात करेंगे दोस्तों इसका अप्लाई कब से होगा, तो ध्यान से सुनिए। आपको दोस्तों 2023 के शुरू शुरू में, ठीक है, हो सकता है 2022 के लास्ट लास्ट में, 2023 के शुरू शुरू में जनवरी या फरवरी तक आपको रेलवे का बहुत सारा vacancy देखने को मिलेगा, क्योंकि रेलवे भी दोस्तों मिशन मोड में है, एसएससी भी मिशन मोड में है। केंद्र सरकार ने ऐलान किया है कि 10 लाख नई भर्तियां होंगी, तो जरूर होंगी, क्योंकि दोस्तों चुनाव है, आप लोगों को पता है 2024 में चुनाव है और जो भी चुनावी वादा होता है वो सरकार पूरी करती है। ये हम मतलब सरकार के फेवर से नहीं बोल रहे हैं, स्टूडेंट के फेवर से बोल रहे हैं। यदि सरकार कह रही है कि vacancy आएगा और चुनाव भी है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए तो vacancy जरूर आएगा। एसएससी तो अभी रेस में है, आप देख ही रहे हैं, एसएससी हर चीज को फास्ट कर रहा है। जीडी का vacancy कब आना था और आ गया कब, एग्जाम बहुत जल्द ले लेगा, एकदम बहुत फास्ट इसका सब चीज चल रहा है। तो रेलवे भी मिशन मोड में, वही विद्यार्थी गलती करेंगे जो इन सारी चीजों को मजाक में ले लेंगे कि मतलब आएगा तब देखेंगे, तो आपका तैयारी दोस्तों आने के बाद नहीं हो पाएगा। इसलिए YouTube पर बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं, मुझसे बहुत बड़े-बड़े टीचर्स हैं, यदि वो बता रहे हैं कि vacancy आ रही है, न्यूज़पेपर में दिया गया है कि vacancy आ रही है, बहुत सारे ट्वीट्स आप देख रहे हैं, डेली न्यूज देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप लोगों को vacancy 100% देखने को मिलेगा। ये एकदम 100% सही बात है, ठीक है। इसके लिए आप अंदर से तैयार रहिए, ठीक है, शो ऑफ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन रेलवे की vacancy के लिए आप तैयार रहिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि आप जो है कोई ना कोई एक मॉक टेस्ट पकड़ करके प्रैक्टिस कीजिए।
पुराना साल का क्वेश्चन पेपर को देखा कीजिए डेली, और जो भी दिक्कत हो आप मुझे कमेंट में बताइए, और मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। वहां पर हम जो भी vacancy निकलता है या कुछ भी जानकारी हो वहां पर हम पीडीएफ शेयर कर देते हैं। और वो टेलीग्राम कचरा नहीं है दोस्तों, ऐसा नहीं कि कोई भी कुछ उस पर डाल देगा, सिर्फ हम उस पर डाल सकते हैं, ठीक है। एडमिन सिर्फ हम हैं। तो आप मेरे टेलीग्राम को आज ही ज्वाइन कर लीजिएगा। मेरा टेलीग्राम का नाम है Mohan Sir, ठीक है। तो I hope दोस्तों आप लोगों को पूरी बात क्लियर हो गई होंगी। यदि इसके अलावा और भी आप कुछ जानना चाहते हैं मुझसे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और मुझे Instagram में कनेक्ट भी हो सकते हैं, ठीक है। तो I hope दोस्तों हम आप लोगों को पूरी बात समझा चुके हैं। तो किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत हो तो कमेंट आपके लिए खुला है। वीडियो को लाइक करके जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटी को ऑल पे प्रेस करके रखिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द। तब तक के लिए जय हिंद।